Hello friends, welcome back to mass English grammar. Grammar के बारे में हम समझ रहे हैं और आज का हमारा जो टॉपिक हो सकता है वो है प्रोनाउन। प्रोनाउन क्या होता है? तो मुझे कई बार ये कंफ्यूजन होता है कि भैया बोला गया है कि जो किसी के बारे में नाम बताता है वो नाउन कहलाता है। कंफ्यूजन ये होता है कि क्या मैं नाउन हूँ, क्या आप नाउन है। उत्तर आएगा नहीं, मैं भी नाउन नहीं हूँ, आप भी नाउन नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ऐसा शब्द जो किसी के नाम की जगह पर उपयोग किया जाता है प्रोनाउन कहलाता है। वे सारे शब्द जो किसी के नाम की जगह पर उपयोग किए जाते हैं प्रोनाउन कहलाता है। आपको मैं संबोधित कर रहा हूं चूंकि आप सभी का नाम है, लेकिन नाम नहीं बोलते हुए मैंने बोला आप, आपको, आपके। कई बार सभ्य भाषा में लोग बोलते हैं तू, तेरे, तुझे, तुझको, ठीक है। तो ये सारे शब्द जो मैं यूज कर रहा हूं किसी के नाम की जगह पर, वे सारे प्रोनाउन कहलाते हैं। आइए मित्रों समझते हैं कि ये नाउ प्रोनाउन जो है वो कितने प्रकार का होता है और इसको कहां पर यूज किया जाता है। कॉम्पिटेटिव के पॉइंट ऑफ व्यू से इसका प्रयोग कहां पर होना चाहिए, सेंटेंस में इसकी पोजीशन क्या होगी, जो भी पोजीशन रहती है वो कौन से प्रकार का होता है, कितने प्रकार के होते हैं। चलिए समझते हैं सारे प्रकार के प्रोनाउंस को। सबसे पहले अगर हम बात करें तो पहला प्रोनाउन जो प्रकार आता है वो होता है पर्सनल प्रोनाउन। पर्सनल प्रोनाउन को का हम दूसरे शब्दों में वे प्रोनाउंस कहते हैं जो हम आप सभी के लिए यूज किए जाते हैं। जैसे कि मेरे लिए आई, आई का यूज करते हैं, हमारे लिए वी का यूज करते हैं, आपके लिए यू का यूज करते हैं, उनके लिए दे का यूज करते हैं। अगर मेल की बात कर रहे हैं तो ही का यूज करते हैं, फीमेल की बात कर रहे हैं तो शी का यूज करते हैं। तो ये सारे जो प्रोनाउंस होते हैं यह पर्सनल प्रोनाउन कहलाते हैं, क्योंकि इसमें सब्जेक्टिव भी इंक्लूड किया जाता है, ऑब्जेक्टिव भी इंक्लूड किया जाता है। चलिए समझते हैं कि ये सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव क्या होता है। इसके पहले समझ लेते हैं पर्सनल प्रोनाउन। सामान्य तौर पर सब्जेक्टिव या नॉमिनेटिव केस का प्रयोग वाक्य सब्जेक्ट के रूप में होता है। आपने सभी ने, हम सभी ने जब भी अंग्रेजी में कोई सा भी स्ट्रक्चर पढ़ने की कोशिश करी है तो उसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से आता है कि सब्जेक्ट होता है स्टार्टिंग में और बाद में होता है ऑब्जेक्टिव। कंफ्यूजन एग्जाम में क्या होता है कि ये जो सब्जेक्ट होता है यहां पर आपको सब्जेक्टिव प्रोनाउन का ही यूज करना होता है, ऑब्जेक्ट की जगह पर ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन का ही यूज करना होता है। सेंटेंस की शुरुआत में ऑप्शन आता है कि यहां पर आई का यूज करो, मी का यूज करो, या फिर माई का यूज करें, या फिर माइन का यूज करें। कब? सेंटेंस के शुरुआत में सब्जेक्ट की जगह पर। अगर हमें यह समझ में आ जाता है कि सब्जेक्टिव प्रोनाउन की जगह पर हम सब्जेक्ट का यूज करते हैं और ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन की जगह पर ऑब्जेक्ट का यूज करते हैं, तो फिर कभी आपको इसमें कंफ्यूजन नहीं होगा कि हम क्या यूज करें। चलिए, तो हम बात कर रहे हैं कि सामान्यतः अगर स्टार्टिंग की बात करें तो हम सब्जेक्ट की जगह सब्जेक्टिव, ऑब्जेक्ट की जगह ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन का यूज करते हैं। समझते हैं कि सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव क्या है।
हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा कि शुरुआत में सब्जेक्ट यूज किया जाता है, फिर वर्ब होती है और फिर ऑब्जेक्ट का यूज किया जाता है। ध्यान रखना कि सब्जेक्ट की जगह पर सब्जेक्टिव का यूज किया जाता है और ऑब्जेक्ट की जगह पर ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन का यूज किया जाता है। सर एक बार हमें बता तो दो कि आखिरकार सब्जेक्टिव प्रोनाउन क्या है और ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन क्या है। अगर हमको यह समझ में आ जाता है कि सब्जेक्टिव के अंतर्गत यह आते हैं, ऑब्जेक्टिव के अंतर्गत ये प्रोनाउंस आती है, तो फिर हमें कंफ्यूजन नहीं रहेगा। तो ठीक है, इसको समझने के लिए मैं आपको बता देता हूं कि सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव क्या होता है। फ्रेंड्स, जब भी सब्जेक्ट की जगह पर आपको प्रोनाउन यूज करने की आवश्यकता पड़े तो ध्यान रखना, मैं मेरे मेरे के, मैं मेरे मुझे के लिए आई का यूज किया जाएगा, हम हमें हमारे के लिए वी का यूज किया जाएगा, आप आपको आपके के लिए यू का यूज किया जाएगा, वे उन्हें उनके के लिए दे का यूज किया जाएगा, वह उसे उसके के लिए ही का यूज किया जाएगा, वह उसे उसके के लिए शी का यूज किया जाएगा, यह इसे इसके के लिए इट का यूज किया जाएगा। ध्यान रखना, जब भी सब्जेक्ट की जगह पर यहां पर अगर सेंटेंस के शुरुआत में जब भी आपको यूज करने के लिए आए तो ये I we you they he she it का प्रयोग कर रहा है। दूसरा, सर सब्जेक्टिव तो हमको समझ में आ गया, इसका मतलब यह है कि शुरुआत में कभी भी हम मी का उपयोग नहीं करेंगे, किसका यूज करेंगे? आई का यूज करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि सर आप ही ने तो बताया है कि सब्जेक्ट की जगह सब्जेक्टिव केस का यूज करते हैं और सब्जेक्टिव केस में हम I we you they he she it का प्रयोग करते हैं। ठीक इसी तरीके से जब हम ऑब्जेक्ट की जगह पर बात करते हैं तो फ्रेंड्स ध्यान रखना, ऑब्जेक्ट की जगह पर ऑब्जेक्टिव केस का प्रयोग किया जाता है और ऑब्जेक्टिव केस क्या होता है, तो वही जहां पर मैं मैं मेरे मुझे के लिए आई का यूज कर रहा था, वहां पर अब मैं मैं मेरे मुझे के लिए मी का यूज करूंगा। इसी तरीके से हम हमें हमारे के लिए अस का यूज करेंगे, आप आपको आपके के लिए यू का यूज करेंगे, वे उन्हें उनके के लिए देम का यूज करेंगे, वह उसे उसके के लिए हिम का यूज करेंगे, वह उसे उसके के लिए हर का यूज करेंगे, यह इसे इसके के लिए इट का यूज करेंगे। सर आपकी बात हमको समझ में आ गई है, लेकिन हमें कंफ्यूजन यह है कि आपने वह उसे उसके के लिए भी हिम का यूज बताया, वह उसे उसके के लिए भी हर का यूज बताया, दोनों के लिए सेम यूज बताया। क्यों? क्योंकि भैया जब मेल की बात करते हैं, किसकी बात करते हैं? जब मेल की बात करते हैं, मैस्कुलाइन की बात करते हैं, तो ऐसी स्थिति में वह उसे उसके के लिए जब सब्जेक्ट की जगह पर यूज करेंगे तो ही यूज करेंगे और ऑब्जेक्ट की जगह पर यूज करेंगे तो हिम का यूज करेंगे। ठीक इसी तरीके से जब फीमेल की बात होती है, जब मैस्क्यु-, फेमिनाइन की बात होती है, तो ऐसी स्थिति में वह उसे उसके अगर सब्जेक्ट की जगह पर आ रहा है तो शी का यूज करेंगे और अगर यह ऑब्जेक्ट की जगह पर आ रहा है तो हर का यूज करेंगे। ठीक है, तो यह हमने बात करी सब्जेक्टिव केस की और ऑब्जेक्टिव केस की। मतलब सेंटेंस के शुरुआत में अगर आपको कहा जाए कि आई लगाए या मी लगाए तो ध्यान रखना सब्जेक्टिव केस का यूज किया जाता है, मतलब मी का प्रयोग न करते हुए हम किसका यूज करेंगे, आई का यूज करेंगे। ठीक इसी तरीके से अगर ऑब्जेक्ट की जगह पर, अभी चूंकि यहां पर तो ऑब्जेक्ट में नाम लिखा है, नाम अगर आता है तो स्टार्टिंग में भी नाम ही रहेगा, पीछे भी नाम ही रहेगा। मी टीच राम, मैं राम को पढ़ाता हूँ, चूंकि मैं काम करने वाला हूँ, मैं सब्जेक्ट हूँ, तो सब्जेक्टिव केस का यूज करेंगे, इसलिए मी का यूज न करते हुए हम किसका यूज करेंगे, आई का यूज करेंगे। अर्थ क्या होगा, सेंटेंस क्या होगा कि आई टीच राम, मैं राम को पढ़ाता हूँ, न कि मी टीच राम। अगर मी टीच लिखता हूँ तो ये गलत हो जाता है। क्यों? क्योंकि मैं सब्जेक्ट हूँ और सब्जेक्ट के लिए हम किसका यूज करते हैं, आई का यूज करते हैं। I hope यह बात आपको समझ में आ रही होगी। इसको ऐसे समझ सकते हैं कि वर्ब के पहले हमें सब्जेक्टिव केस का यूज करना है, वर्ब के बाद हमें ऑब्जेक्टिव केस का यूज करना है। यह बात I hope कि आपको समझ में आ रही होगी। अगर ऐसा लग रहा है कि ये जो क्लास चल रही है थोड़ी सी यूजफुल हो सकती है, या थोड़ा-थोड़ा अगर आपको लग रहा है कि आप एग्जाम में देंगे तो एक आध नंबर का इससे फायदा हो सकता है, तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए मित्रों, क्योंकि एग्जाम में जब कोई व्यक्ति रुकता है ना तो कई बार 0.01 से भी रुकता है। इसलिए I hope हमने कोशिश ये की है कि ये सारी क्लास आपकी एग्जाम ओरिएंटेड रहे, एग्जाम में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन सभी को एनालिसिस करके ये सारी चीज़ें बनाई गई है, अलग-अलग बुक्स में से रिसर्च करके ये कंटेंट निकाला गया है। तो I hope कि आपके लिए यूजफुल हो सकता है। अगर यूजफुल हो सकता है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लेकिन कब, अगर लग रहा है कि काम का है तो। आगे अगर हम बात करें फ्रेंड्स, तो लेट तथा प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्टिव केस का प्रयोग होता है। अब अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया कि सब्जेक्टिव कौन और ऑब्जेक्टिव कौन। अगेन मैं एक बार बताना चाहूंगा कि सब्जेक्टिव आई होता है, ऑब्जेक्टिव मी होता है, सब्जेक्टिव we होता है, ऑब्जेक्टिव अज होता है, सब्जेक्टिव you होता है, ऑब्जेक्टिव भी यू ही होता है, सब्जेक्टिव दे होता है, ऑब्जेक्टिव देम होता है। सब्जेक्टिव की जगह ही का यूज किया जाता है, ऑब्जेक्टिव की जगह हिम का यूज किया जाता है, सब्जेक्टिव की जगह शी का यूज किया जाता है, ऑब्जेक्टिव में हर का यूज किया जाता है, और इट और इट दोनों जगह समान होता है। बात क्या हो रही है? बात यह हो रही है कि लेट आए या कोई भी प्रीपोजिशन आए और उसके बाद अगर हमें यूज करना है तो क्या यूज करेंगे? उसके बाद ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन का यूज करेंगे। ऑब्जेक्टिव कौन है भैया? ये जो दिख रहा है आगे आई we you दे, इसको हम सब्जेक्टिव कहते हैं, और ये जो है ये क्या कहलाते हैं? ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन कहलाते हैं। तो क्या करना है मित्रों, अब जब हमें सेंटेंस के शुरुआत में यूज करना है तो सब्जेक्टिव का यूज करना है, और अगर लेट के बाद या प्रीपोजिशन के बाद अगर मैं मेरे मुझे की बात हो रही हो तो ध्यान रखना वहां पर ऑब्जेक्टिव केस का यूज करने। जैसे कि लिखा हुआ था कि लेट we go home, हमें घर जाने दो, तो हमने नियम में पढ़ा है क्या कि लेट के बाद ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन का यूज किया जाता है। अब यहां पर लेट के बाद ऑब्जेक्टिव, तो मुझे बताइए कि जो वी है ये कौन सा है, सब्जेक्टिव है या ऑब्जेक्टिव है? तो हमने देखा है कि वी तो सब्जेक्टिव है और हमें क्या कहा गया है कि लेट के बाद ऑब्जेक्टिव का यूज करना है, मतलब वी का यूज ना करते हुए हमें यूज करना है किसका, अज का। अगर हम अज का यूज करेंगे तो ये सही होगा। क्यों? क्योंकि लेट के बाद हमें ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन का यूज करना है। ठीक इसी तरीके से प्री पोजिशन के बाद भी हमें ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन का यूज करना है। सर ये प्री पोजिशन क्या होती है?
फ्रेंड्स, प्रीपोजिशन ऐसे शब्दों को बोलते हैं जो कहीं ना कहीं किसी भी चीज़ की पोजीशन को बताते हैं, समय को बताते हैं, स्थिति को बताते हैं। जैसे कि इन का मतलब होता है में, ऑन का मतलब होता है पर, बिफोर का मतलब होता है के पहले, आफ्टर का मतलब होता है के बाद में, ड्यू टू का मतलब होता है के कारण, विथ का मतलब होता है के साथ। तो ऐसे शब्दों के साथ हमें ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन का यूज करना है। मतलब अगर मुझे कहना है कि मेरे साथ, तो मेरे साथ के लिए मैं कभी भी विथ आई नहीं कहूँगा। क्यों नहीं कहूंगा? क्योंकि मैंने पढ़ा है कि प्रीपोजिशन के बाद ये विथ जो है ना मित्रों, प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन का ही यूज किया जाता है। तो क्या होगा? विथ आई गलत होता है, करेक्ट क्या होगा? विथ मी होगा। विथ मी करेक्ट क्यों होता है मित्रों? क्योंकि हमने कहा है कि प्रीपोजिशन के बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव का ही यूज करेंगे। मतलब मेरे साथ तो विथ मी होगा, हमारे साथ तो विथ अस होगा, आपके साथ विथ you होगा, उनके साथ विथ देम होगा, उसके साथ विथ हिम होगा, उसके साथ विथ हर होगा, इसके साथ विथ इट का यूज किया जाएगा। कैसे? क्योंकि लेट और प्रीपोजिशन के बाद हमेशा हम ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन का यूज करते हैं। आई होप आपको यह बात समझ में आ रही होगी। आगे हम बात करते हैं कि जिरंड के बाद ऑब्जेक्टिव केस का प्रयोग होता है। सर ये जिरंड क्या होता है? कॉम्पिटेटिव में बड़ा कई बार कंफ्यूजन क्रिएट करता है कि सेंटेंस आ जाता है कि जिरंड को अंडरलाइन करिए। अब जिरंड क्या होता है यही नहीं समझ में आ रहा है तो अंडरलाइन किसको करने जाएंगे। समझते मैं बता देता हूं आपको जिरंड क्या होता है। जिरंड जब वर्ब, जब वर्ब के साथ वर्ब का आईएनजी फॉर्म यूज किया जाता है, जब वर्ब के साथ आईएनजी यूज किया जाता है, ठीक है, और वर्ब नाउन का काम करने लगे तो वह जिरंड कहलाता है। अब ये क्या बहुत बात हो गई सर, वर्ब नाउन का काम कैसे करेगा? भैया वर्ब का मतलब होता है काम, वर्ब का मतलब क्या होता है? काम करना, और नाउन का मतलब क्या होता है? नाम। नाउन का मतलब क्या होता है? नाम। तो जब हम वर्ब, अ, काम करने लग जाए, वर्ब मतलब वर्ब, अ, काम न करते हुए केवल एक नाम के रूप में उपयोग किया जाए, तो ऐसी स्थिति में वह जिरंड कहलाता है। जैसे टॉकिंग, अब टॉकिंग यहां पर सब्जेक्ट के रूप में यूज किया जा रहा है, और सब्जेक्ट की जगह पर सब्जेक्ट में हमेशा नाउन का यूज़ करते हैं, हम कभी भी सब्जेक्ट की जगह पर वर्ब का उपयोग नहीं करते हैं। तो इसलिए हमने क्या करा कि वो हमें सब्जेक्ट बात करने की बात ज़रूरत हो रही थी तो हमने क्या करा, उस सब्जेक्ट उस वर्ब में वर्ब का आईएनजी फॉर्म लगा दिया, क्योंकि हमको उसको नाउन बनाना था। तो यहाँ पर जब टॉक में आईएनजी लग गया तो टॉकिंग बन जाता है, मतलब यह क्या हो गया, नाउन हो गया। तो जब भी वर्ब में आईएनजी जोड़ दे और वह नाउन का काम करे तो वह जिरंड कहला जाता है। जैसे स्विमिंग इज गुड एक्सरसाइज, मतलब तैरना जो है एक अच्छा व्यायाम है। तो यहाँ पर स्विमिंग जो है वह काम करने की बात नहीं हो रही है, स्विमिंग एक एक्शन के नाम के रूप में उपयोग किया जा रहा है और इसलिए स्विमिंग क्या हो जाता है, नाउन हो जाता है। तो वो नाउन जब वर्ब में आईएनजी फॉर्म लगाया जाता है तो वो जिरंड कहलाता है। तो जिरंड के बाद, जिरंड के बाद हमेशा ऑब्जेक्टिव केस का यूज किया जाता है। अब मुझे यह बताइए कि ये जो ही है यह सब्जेक्टिव है या ऑब्जेक्टिव है। पीछे चलते हैं, हमने बोला है कि ही सब्जेक्टिव है और हिम ऑब्जेक्टिव है, और हमको क्या कहा गया है, हमको यह कहा गया है कि जिरंड मतलब वर्ब के आईएनजी फॉर्म फॉर्म के बाद और ऑब्जेक्टिव केस का यूज करते हैं, मतलब ही का उपयोग नहीं किया जाएगा। करेक्ट क्या होगा, हिम होगा। तो talking him was not pleasant, भैया उससे बात करना जो था ना उतना प्लेजेंट नहीं था, उतना मजेदार नहीं था। आगे समझते हैं मित्रों, ये सारे जो रूल्स हम बता रहे हैं ना, इसको आप नोट करते हुए चलेंगे अगर लग रहा है तो, ठीक है, और अगर आप कहेंगे तो उसका हम पीडीएफ शेयर करने की भी कोशिश करेंगे। नेक्स्ट जो है इन्फिनिटिव टू के साथ वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के पहले और बाद में ऑब्जेक्टिव केस प्रोनाउन का प्रयोग होता है। इन्फिनिटिव, इन्फिनिटिव किसको बोलते हैं तो समझते हैं। जब वर्ब के साथ आईएनजी जोड़ा जाए और वह नाउन का कार्य करे तो कहलाता है जिरंड। अगर वर्ब के साथ आईएनजी जोड़ रहे हैं और वह वर्ब अगर नाउन का काम कर रही है तो क्या कहलाएगा, जिरंड कहलाएगा। ठीक इसी तरीके से अगर टू के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म जोड़ा जा रहा है और वह अगर नाउन का काम कर रहा है तो उसे हम कहते हैं इन्फिनिटिव। बात समझ में आ गई? क्या कहा हमने कि जब वर्ब के साथ आईएनजी जोड़ा जाए और वो अगर नाउन का काम करता है तो वो कहलाता है जिरंड। ठीक इसी तरीके से अगर वर्ब के पहले टू जोड़ा जाए, मतलब टू के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज किया जाए और अगर वह नाउन का काम कर रहा है अर्थात सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट की जगह पर आ रहा है तो वह इन्फिनिटिव कहलाता है। जैसे इन्फिनिटिव टू प्लस वर्ब के पहले और बाद में ऑब्जेक्टिव केस का यूज किया जाए। आई रिक्वेस्टेड, अब ये टू के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आया, कहा क्या है कि टू प्लस वर्ब फॉर्म फॉर्म के पहले, फर्स्ट फॉर्म के पहले और बाद में, मतलब अगर यहां पर मैं यूज कर रहा हूं तो यहां पर किसका यूज होगा, ऑब्जेक्टिव का यूज होगा। अब मुझे बताइए कि she objective है या सब्जेक्टिव है, तो पता करने पर पता जो चलता है वो ये है कि यहां पर जो है शी जो है वह क्या है, सब्जेक्टिव है। शी क्या है फ्रेंड्स, सब्जेक्टिव। और हमको कहा गया है क्या कि टू के साथ वर्ब का फ़र्स्ट फॉर्म आता है तो उसके पहले जो प्रोनाउन यूज़ किया जाएगा, उसमें ऑब्जेक्टिव का यूज़ किया जाएगा। तो यहाँ पर शी ना यूज़ करते हुए हम क्या यूज़ करेंगे? हर का यूज़ करेंगे। तो I requested her to come here इसलिए ये सही होता है और ऊपर वाला क्या हो जाता है? गलत हो जाता है। आगे अगर फ्रेंड्स समझे एज और देन के बाद नॉमिनेटिव केस के प्रोनाउन का प्रयोग किया जाता है। अब नॉमिनेटिव केस क्या होता है सर, आपने यह तो बताया ही नहीं। फ्रेंड्स ध्यान रखेंगे कि जो सब्जेक्टिव केस होता है, जो सब्जेक्टिव केस होता है वही नॉमिनेटिव केस कहलाता है। मतलब आई वी यू दे को हम या तो सब्जेक्टिव कहेंगे या फिर नॉमिनेटिव कहेंगे। ठीक है, तो सब्जेक्टिव में हम किसका यूज करते हैं कि एज और देन के बाद अगर जरूरत पड़ रही है, अगर कंपैरिजन, फ्रेंड्स यहाँ पर भी एक थोड़ा सा एक्सेप्शन आता है, वो एक्सेप्शन ये होता है कि जरूरी नहीं कि हमेशा एज और देन के बाद हम सब्जेक्टिव का ही यूज करेंगे। अगर कंपैरिजन जो तुलना कर रहे हैं, तुलना अगर सब्जेक्ट से हो रहा है तो सब्जेक्टिव का यूज करेंगे, और अगर तुलना कंपेरिजन ऑब्जेक्टिव से हो रहा है तो ऑब्जेक्टिव केस का यूज करेंगे। कैसे? जैसे राम इज एज फेट, अब राम उतना ही फेट है, मोटा है जितना कि मैं हूं, तो राम क्या बात हो रही है, ये सब्जेक्ट है। हम सब्जेक्ट की तुलना किससे करते हैं? सब्जेक्ट से करते हैं। तो Ram is as fat as, अब यहां पर मी का प्रयोग नहीं होगा। क्यों? क्योंकि मैं मेरी तुलना सब्जेक्ट से कर रहा हूं, मतलब अगर वो सब्जेक्ट है तो मैं भी सब्जेक्ट बनना चाहता हूं, और ऐसी स्थिति में यहां पर हम ऑब्जेक्ट का यूज न करते हुए हम सब्जेक्ट का यूज करेंगे। मी जो है वह एक ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन है और आई जो है वह एक सब्जेक्टिव है। कंपैरिजन मेरा सब्जेक्ट से हो रहा है इसलिए सब्जेक्टिव का यूज करूंगा। ठीक इसी तरीके से जब मैं बोलता हूं कि I am better, मैं ज्यादा अच्छा हूं किससे, उससे, तो मेरी तुलना हो रही है, क्योंकि मैं चूंकि यहां पर सब्जेक्ट हूं, सब्जेक्ट की तुलना हो रही है, तो जब तुलना सब्जेक्ट से होती है तो दूसरा भी सब्जेक्ट ही होता है, तो I am better than ही होगा, हिम नहीं होगा। तो ये ध्यान रखना है कि एज और देन के बाद जो शब्द आ रहा है, अगर वो तुलना के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज किया जा रहा है, कंपेरिजन के पॉइंट ऑफ व्यू से यूज किया जा रहा है, तो दोनों सब्जेक्टिव ही रहेंगे। आगे समझते हैं मित्रों, लेकिन दो ऑब्जेक्ट के बीच अगर तुलना हो रही है, जो हमने भी बात बताई कि अगर सब्जेक्ट से तुलना हो रही है, कंपैरिजन हो रहा है, तो सब्जेक्टिव का यूज करेंगे। अगर ऑब्जेक्ट से तुलना हो रही है, अब देखो I love you as much as much as he, मतलब जो है कि भाई मैं उतना ही प्रेम करता हूं आपसे, ठीक है, मैं आपसे उतना ही प्रेम करता हूं कि जिससे मैं, जितना मैं उससे करता हूं। तो यहाँ पर आप भी मेरे लिए ऑब्जेक्ट हैं और वह भी क्या हो गया, ऑब्जेक्ट है। अगर ये दोनों ऑब्जेक्ट है तो मुझे सब्जेक्ट की यूज करने की आवश्यकता नहीं है, यहाँ पर मैं हिम का यूज करूंगा, क्योंकि काम करने वाला, एक्शन परफॉर्म करने वाला कौन है भाई, मैं हूं, तो मैं हो गया सब्जेक्ट। अब मैं किससे प्रेम करता हूं भाई, आपसे प्रेम करता हूं, उससे प्रेम करता हूं। तो दोनों इक्वल अगर हम पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो दोनों मेरे लिए ऑब्जेक्ट हुए, और ऐसी स्थिति में हम दोनों के लिए ऑब्जेक्टिव प्रोनाउन का यूज करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम समझते हैं मित्रों, तो यदि वाक्य का सब्जेक्ट वन हो तो उसका पजेसिव केस वंस का प्रयोग करना चाहिए, his her there का नहीं होता है। सर ये पजेसिव केस क्या होता है? मित्रों पजेसिव केस का मतलब होता है कि यह, अ, मैं मेरा काम करता हूँ, आप अपना काम करते हैं, वह उसका काम करता है। तो मैं मेरा काम करता हूँ तो क्या होगा, आई डू माय वर्क होगा, मतलब मेरे लिए पजेसिव क्या होगा, माय होगा। आप अपना काम करते हैं तो यू डू योर वर्क, तो यहाँ पर योर क्या हो गया, पजेसिव हो गया। तो जब बात होती है कि अगर सब्जेक्ट आई है तो, तो मैं बोल दूंगा कि आई डू माय वर्क, मतलब आई के लिए पजेसिव क्या हो गया, माय हो गया। इसी तरीके से हम अपना काम करते हैं तो वी डू आवर वर्क, तो यहाँ पर ये क्या हो गया, यह भी पजेसिव हो गया, किसका, वी का पजेसिव क्या हो गया, और हो गया। इसी तरीके से आप अपना काम करते हैं तो यू डू योर वर्क, तो यू के लिए पजेसिव क्या हो गया, योर हो गया। अब बात ये हो रही कि इसी तरीके से अगर वन है सब्जेक्ट तो वन में ध्यान रखना कि वन डू वंस वर्क होगा, वन डू वंस वर्क होगा, ठीक है। ऐसा नहीं लिखेंगे कि one do his work, one do her work, one do my work, one do our work, तो ये कहीं ना कहीं इनकरेक्ट हो जाता है, गलत हो जाता है। आई होप आपको ये जानकारी ठीक ठाक लग रही होगी। प्रोनाउन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो ये सारे क्वेश्चन जो हम रूल्स निकाल करके लाए हैं, ये वे सारे रूल्स हैं जो एग्जाम में पूछे ही जाते हैं, हंड्रेड परसेंट पूछे जाते हैं। सारे एग्जाम्स के किसी भी एग्जाम के पेपर्स को उठा लो, अगर वहां पर प्रोनाउन से क्वेश्चन आएगा तो प्रोनाउन का क्वेश्चन यहीं से आएगा, इन रूल्स में से ही आएगा, ठीक है। अगर आपको भी इस बात पर विश्वास है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आगे अगर हम समझते हैं कि यदि वाक्य का सब्जेक्ट वन है, ये तो हो गया। आगे पजेसिव केस के प्रोनाउन को दो भागों में बांटा जाता है, possessive case, possessive adjective. Sir ये पजेसिव एडजेक्टिव और पजेसिव प्रोनाउन क्या है, हमको कंफ्यूजन है। आपको कंफ्यूजन होना चाहिए क्योंकि हम समाधान करने के लिए बैठे हुए हैं। हाँ, ये क्लास खत्म होने के बाद आई गारंटीड यू कि आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगा, ठीक है। अगर फिर भी कंफ्यूजन हो जाए तो रिवाइज कर लेना, कंफ्यूजन सॉल्व हो जाएगा। पजेसिव एडजेक्टिव, ध्यान रखना, एडजेक्टिव ऐसे शब्दों को बोलते हैं, एडजेक्टिव ऐसे शब्दों को बोलते हैं जो किसी नाउन या प्रोनाउन के बारे में हमें एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देते हैं, जो किसी नाउन या प्रोनाउन के बारे में हमको एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देते हैं। जैसे कि मैंने कहा कि भैया माय के साथ माय क्या होगा, my pen, my mobile, my work. तो ये पेन के बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है कि इस पेन पर मेरा अधिकार है, तो यह जो माय है यह एडजेक्टिव होता है। माय क्या होता है, एडजेक्टिव होता है। तो मेरा पेन, माय पेन, आपका काम योर वर्क, आपका स्कूल योर स्कूल, आपका इंस्टीट्यूट योर इंस्टीट्यूट, ठीक है। तो ये जो हम यूज कर रहे हैं माय, योर, आवर, हर और देयर, ये कभी भी अकेले नहीं आते हैं, इनके साथ कोई ना कोई नाउन होता है, इसलिए इन्हें पजेसिव एडजेक्टिव कहते हैं। क्या कहते हैं फ्रेंड्स, पजेसिव एडजेक्टिव कहते हैं। ठीक इसी तरीके से ये अकेले आते हैं, क्या बोलते हैं कि दिस बैग, यह बैग जो है दिस बैग इज़ माइन, यह मेरा है, ठीक है। तो ये जो माइन आ गया ये अकेले आता है और अकेले आने के कारण यह पजेसिव प्रोनाउन होता है। जबकि मैं बोलूँगा दिस इज माय बैग, जब मैं माय बैग बोलता हूँ तो बैग के साथ माय का यूज़ कर रहा हूँ और इसलिए ये माय जो है वो एडजेक्टिव हो जाता है। जबकि मैं बोलता हूँ कि दिस बैग इज माइन, तो यहाँ पर माइन अकेला आता है, यहाँ पर कोई नाउन प्रोनाउन नहीं है, इसलिए माइन जो है वह प्रोनाउन का कार्य करता है। आई होप आपको यह जानकारी ठीक ठाक लग रही होगी। आगे अगर हम समझते हैं, पजेसिव एडजेक्टिव के बाद नाउन का प्रयोग होता है, जबकि पजेसिव प्रोनाउन के बाद कभी भी नाउन का प्रयोग नहीं होता है। अब पजेसिव एडजेक्टिव और पजेसिव प्रोनाउन क्या है मित्रों, वही तो है जो अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा, क्या कि पजेसिव एडजेक्टिव के बाद नाउन का यूज करेंगे। हमने एग्जाम्पल भी बताया कि भाई माय पेन होगा, माय मोबाइल होगा, योर स्कूल होगा, योर फ्रेंड होगा। मतलब ये पजेसिव एडजेक्टिव के बाद हमेशा कुछ ना कुछ नाउन होगा, लेकिन पजेसिव प्रोनाउन के बाद कभी भी कुछ भी यूज नहीं किया जाएगा। दिस बैग इज माइन, यहां पर सेंटेंस फिनिश्ड हो जाएगा। आगे समझते हैं, ये रूल वही कह रहा है जैसे कि India is a great country and is ours. Is our नहीं होगा क्यों? क्योंकि आवर के बाद कुछ ना कुछ यूज किया जाएगा, लेकिन आवर्स हो सकता है क्योंकि इसके बाद कुछ भी नहीं यूज किया जाता है। देखो ये, हाँ, आवर के साथ कुछ भी यूज नहीं, यहाँ पर कुछ ना कुछ यूज किया जाएगा, लेकिन आवर्स के बाद कुछ भी यूज नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पर वही बात हुई थी कि आवर जब लिखा हुआ था तो यहाँ पर कुछ यूज किया जाना चाहिए था, चूंकि नहीं हुआ है इसलिए आवर्स करेक्ट होगा। इसी तरीके से आगे अगर हम बात करें कि दिस इज योर्स बुक, भैया ये किताब आपकी है, तो हमने कहा कि योर्स के बाद थोड़ी आता है, देखो योर्स के बाद कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या किया है, योर्स के बाद लगा दिया है और योर्स के बाद यूज करने के कारण ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है, करेक्ट होगा दिस इज योर बुक. आगे अगर हम समझे तो वर्ब का आईएनजी का प्रयोग नाउन की तरह हो तो उसके पहले पजेसिव एडजेक्टिव का प्रयोग होता है, न कि पजेसिव प्रोनाउन का। स्वाभाविक सी बात है क्या कि अगर वर्ब का आईएनजी फॉर्म यूज किया जा रहा है तो हमने कहा है कि वर्ब का आईएनजी फॉर्म जब यूज होता है तो वह क्या कहलाता है, नाउन कहलाता है, उसको हम जिरंड कहते हैं। क्या कहते हैं, जिरंड। तो जब जिरंड या नाउन का प्रयोग किया जाएगा तो नाउन के पहले जो यूज किया जाएगा वो क्या कहलाएगा, एडजेक्टिव कहलाता है। नाउन के पहले कभी भी प्रोनाउन का प्रयोग नहीं करते। नाउन की जगह पर प्रोनाउन का उपयोग होगा, लेकिन नाउन के पहले जो यूज होता है वह एडजेक्टिव का यूज होता है, ठीक है। तो हमें क्या ध्यान रखना है, जब पजेसिव प्रोनाउन क्या होते हैं, पजेसिव प्रोनाउन में जब हम बात करते हैं तो हमने बोला कि माइन होगा, आवर्स होगा, योर्स होगा, तो इनके बाद कभी भी वर्ब का आईएनजी फॉर्म हम नहीं लगाते हैं, जबकि माय, आवर, योर के बाद हम जो है वर्ब का आईएनजी फॉर्म लगा सकते हैं। आई होप आपको यह बात समझ में आ रही होगी, ठीक है। तो बात वही हो रही कि पजेसिव प्रोनाउन के बाद हम वर्ब का आईएनजी फॉर्म नहीं लगाते हैं, जबकि पजेसिव एडजेक्टिव के बाद हम नाउन का प्रयोग कर सकते हैं। इसी तरीके से ही ऑब्जेक्टेड टू अस गोइंग, जैसे कि हमने क्या कहा गोइंग है, तो गोइंग के पहले हमें क्या यूज़ करना है? पॉजिटिव एडजेक्टिव का यूज़ करना है तो फिर क्या होगा? Our गोइंग होगी अस गोइंग नहीं होगा। He was astonished at me doing ये मी डूइंग नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हमने बोला है कि भाई माई डूइंग होगा। तो ये बात हमें विशेष रूप से ध्यान रखना है। वन ऑफ़ के बाद सिंगुलर वर्ब तथा सिंगुलर प्रोनाउन का प्रयोग होता है, न कि देयर का। वन ऑफ़ जब वन ऑफ़ होता है है ना तो यहाँ पर जब वर्ब आए नाउन आएगी तो यह तो प्लूरल होगी। वन ऑफ़ के बाद जो अगर नाउन यूज़ की जाती है, वो हमेशा प्लूरल होगी, लेकिन इसमें जो वर्ब यूज़ की जाएगी, वह हमेशा सिंगुलर होगी। ठीक है तो one of my friends has passed अब एक ने पास किया है तो किसका एग्ज़ाम पास करेगा? भैया, एक व्यक्ति तो उसकी एग्ज़ाम पास करेगा ना, उनकी एग्ज़ाम थोड़ी पास करने जाएगा। भाई, मैं जा रहा, कोई एक व्यक्ति जा रहा है अपना काम करने तो एक व्यक्ति एक का ही काम करेगा ना, बहुत सारे लोगों का काम थोड़ी करेगा। एक व्यक्ति एक की एग्ज़ाम पास करेगा ना, बहुत सारों की थोड़ी करेगा। तो यहाँ पर होगा कि one of my friend has passed their नहीं होगा, one of my friend has passed his exam होगा। क्यों? क्योंकि वन ऑफ़ के साथ हम हिज एक की बात कर रहे हैं और एक के लिए तीन शब्द यूज़ करते हैं, या तो हिज का यूज़ करते हैं, हर का यूज़ करते हैं, या फिर इट्स का यूज़ करते हैं। तो सर फिर यहाँ पर हर और इट्स क्यों नहीं लगाया, केवल हिज ही क्यों लगाया? फ्रेंड्स केवल हिज इसलिए लगाया गया है क्योंकि जब हमें जेंडर क्लियर नहीं हो, जब हमें जेंडर क्लियर नहीं हो तो हमेशा हम जो है मैस्कुलाइन जेंडर का यूज़ करते हैं। जब जेंडर क्लियर नहीं हो तो हमेशा मैस्कुलाइन का क्लियर यूज करते हैं, जैसे he is masculine है, जबकि हर और इट्स का प्रयोग हम नहीं करते हैं। आगे अगर समझे तो ठीक है, ये आज के लिए सफिशिएंट रूल्स हैं, ठीक है, आप इनको रिवाइज कीजिएगा। और हाँ, अगर आपको ये ठीक ठाक लगा हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं कि भाई नेक्स्ट, अगर आप कमेंट करते हैं नेक्स्ट के लिए तो डेफिनेटली हम इसका नेक्स्ट सेशन भी लेकर के आएंगे। आई होप आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करेगा और हमारे अलग अलग प्लेटफॉर्म्स हैं जिनसे आप जुड़ सकते हैं, ठीक है। यूट्यूब पर हमारे mass study, mass English grammar, Kamlesh sir official, mass online school, ये चार प्लेटफॉर्म है। फेसबुक पर मास स्टडी और टेलीग्राम पर भी मास स्टडी के नाम से मिल जाएगा आपको। इंस्टाग्राम पे मास स्टडी ऑफिशियल और कमलेश यादव सर के नाम से भी दोनों चीज़ें आपको मिल जाएगी। आगे अगर हम बात करें तो हमारे कोर्सेज में अगर हम बात करें तो बेस्ट स्पोकन है, एडवांस इंग्लिश है। अगर आपको अंग्रेजी बोलने में समस्या आ रही तो आप सारे कोर्सेज ज्वाइन कर सकते हैं। पर्सनल इंग्लिश ट्रेनर भी हम अवेलेबल कराते हैं आपको वन टू वन अंग्रेजी सिखाने के लिए। प्रीमियम स्पोकन इंग्लिश कोर्स बहुत प्यारा कोर्स है, कंप्लीट कोर्स अपने आप में है, तो यह भी आप स्पोकन इंग्लिश के पॉइंट ऑफ व्यू से ले सकते हैं। दूसरा किड्स बच्चों के लिए है, प्राइम वोकेबुलरी कोर्सेस है, ठीक है, और ग्रामर का कोर्स आप सभी के लिए है, तो सारी सी कोर्सेज बुक है, बहुत प्यारी बुक है, तो ये सारे कोर्सेस आप ले सकते हैं अगर आपको ठीक ठाक लगते हैं तो, ठीक है। आई होप आपको जानकारी ठीक लगी होगी, अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.